इस टीवाइस को आप अपने टीवी के साथ कनेक करने के बाद एक बहुत ही अच्छा होम तेटर का experience कर सकोगे जी हाँ यह है शाउमी का टीवी soundbar जो की आपको एक बहुत ही बढ़ियाद sound experience प्रोवाइट करेगा शाउमी ने इसे इंडिया में लाँच कर दिया है और एक बहुत ही किफायती दाम में इसे लाँच किया है सिफ आपको यह 4999 की प्राइज में मिल जाएगा इस वीडियो में हम इसी soundbar के बारे में बात करने वाले हैं इसके unboxing भी आप देखेंगे और sound test भी हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे request करूँगा कि प्लीज आप वीडियो को end तक देखना और like और share करना बिलकुर भी मत बुलना तो चलिए शुरू करते हैं गाइज यह है मी sound bar का box box के side में आपको इसके contents बगेराद मिल जाएंगे आपको यहाँ पर mention किया है model name manufacturing etc box open करते ही आपको एक अच्छी सी thermogal की packing में आपका sound bar मिल जाएगा और साथी में आपको एक installation guide और side में आपको SPDIF cable मिल जाएगा जिसके help से आप अपने TV से sound bar को connect कर सकेंगे साथी में आपको और भी connectivity के options मिल जाएंगे यह हमारा power adapter जिसके help से आप अपने sound bar को power देंगे साथी में आपको wall mount करने के लिए कुछ screws मिल जाएंगे अगर आप wall mount करना चाहते हो तो आप अपने sound bar को इस screws की help से mount भी कर सकेंगे और यह है हमारा main unit sound bar front portion में आपको यह जो mash tab का material दिख रहा है बहुत एक premium look दे रहा है plastic build है लेकिन आपको एक premium finish मिल जाएगा यह जो close tab का material है इसके पीछे ही आपको speakers मिल जाएंगे इस sound bar में आपको 8 sound drivers मिल जाएंगे 2 dooms, tweeters, 4 passive radiators और 2 2.5 mm के अच्छे woofers पीछे के अगर हम बात करें तो आपको यह जो देख रहे हैं आप screw points मिल जाएंगे wall पर mount करने के लिए और आपको बीच में ही मिल जाएंगे कुछ connectivity के ports, multiple connectivity options आपको मिल रहे हैं इस sound bar के साथ, पहला जो देख रहे हो यह हमारा power point है जिसके अंदर आप अपके adapter को connect करेंगे, दूसरा है हमारा fiber optic cable, तीसरा है हमारा spdf cable अगर आपका tv इसे support करता हो तो और जो चौथा और बाच में आप देख रहे हो यह हमारा जो पुराने tvs होते हैं जिसमें audio video का जो support रहता था उससे आप वो tvs को connect कर सेकेंगे और last है हमारा 3.5 mm का audio jack और यह जो button आप देख रहे हो यह main on off button है जिसके help से आप अपने sound bar को on off कर सकेंगे bottom में आपको rubber paddings मिल जाएगी जिसके health से आपको एक बहुत ही अच्छी table grip मिलेगी आपका sound bar slip नहीं होगा अपर आप यह जो buttons देख रहे हो यह बहुत ही अच्छी quality के buttons दिये हैं आपको अलग-अलग modes में change करने के लिए और आपका volume degrees increase करने के लिए आपको कोई भी mode में जाना हो तो आप प्रेस करके आपका वह connectivity mode change कर सकेंगे इन buttons के health से चलिए इसे phone से connect करके Bluetooth से हम इसकी sound quality एक बार test कर लेते हैं basic से आपको आपके phone में Bluetooth on करना है और यह sound bar पे click करके आपको इसके साथ connect करना है यह लेओ मेरा phone connect हो चुका है अभी हम कुछ royalty free music smell on करके इसका sound experience एक बार check करते हैं लड़ा कर लाड़ा हाs कर वा लाड़ा हुआ आपको बार बारा कर लो再ि कर वारी औरलना कर वाल अबर को अधिग उट एक अ वह लुआ है आपने साउंड कॉलिटी तो सुनी इस साउंड बार की पिस्चल क्रियल से आपको साउंड मिल जाएगा शायद आपको वीडियो में इसका अच्छा अंदाज़ा नहीं आएगा बट हॉनसली मैं आपको बोलूगा कि इसका एक्सपिरियंस बहुत ही बढ़िया है ला जवाब स यह सिर्फ आपको 4999 की प्राइज में मिल रहा है तो कि हम अगर दूसरे साउंड बार के साथ इसे कंपेर करें तो यह बहुत ही कंप्राइज है और साथ ही में इतनी कंप्राइज में आपको हर बार की तरह शौमी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्रोड़क्ट चलेगा इसका असल साउंड कॉलिटी कैसी है ऐसे आपको वीडियो में अंदाजा नहीं आएगा मैंने डिस्क्रिप्शन में एड्रेस वगेरा मेंशन कर दिया है कॉंटेक्ट डीटेल्स भी है आप उनसे कॉंटेक्ट करके इसका लाइव डेमो ले सकते हो बस इस वीडियो चेक्प्रेस अरेना की वीडियो मिलते हैं इंशालला नए वीडियो में अंटिल देन दिस इस साइनिंग आफ सी यू बाबाई खुदाफिस